हेलो बच्चों, NOWLEDGE TREE CLASSES में मैं आपकी इंग्लिश टीचर सस्मिता सिंह आप लोगों का फिर से स्वागत करती हूँ। बच्चों, आपके स्कूल खुल चुके हैं तो आप तो बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। इतने दिन के बाद अपने दोस्तों से मिले हैं, अपने टीचर्स से मिले हैं। और इसमें एक और गुड न्यूज़ मैं आपको देना चाहती हूँ कि जो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग है झारखंड सरकार का, उसने आपके सिलेबस में 25% की कटौती कर दी है। यह सिलेबस केवल आपके क्लास के लिए नहीं है, कक्षा 1 से 12 तक के सभी कक्षाओं में जो सिलेबस उसमें 25% की कटौती की गई है, क्योंकि कोरोना काल में आपका विद्यालय बंद रहा और आपकी पढ़ाई का बहुत नुकसान हुआ है। तो आगे आपको पढ़ाई पूरी करने में कठिनाई ना हो, इसलिए आपके सिलेबस को संक्षिप्त किया गया है। लेकिन बच्चों ध्यान रखिएगा, ये केवल इसी अकादमिक सत्र 2021-22 के लिए वैध है। ये सब दिन के लिए सिलेबस की कटौती नहीं है, ये केवल इस वर्ष के लिए है। तो कक्षा 9 से 12 तक का सिलेबस एक पीडीएफ में है, जिसमें बच्चों को काफी परेशानी हो रही थी खोजने में। जब मेरे स्टूडेंट्स ने मुझे बताया कि मैडम हम लोग को परेशानी हो रही है, हम लोग अपना सब्जेक्ट का सिलेबस नहीं खोज पाते हैं क्योंकि सारे स्लाइड्स इधर से उधर हो जाते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना अपने बच्चों की कठिनाई मैं दूर कर दूँ और इनका क्लास वाइज सिलेबस मैं तैयार कर दूँ। तो बच्चों, अगर आपको जो सिलेबस मैंने तैयार किया अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएँ कि subject wise class wise syllabus से आपको कितना हेल्प हुआ। तो बच्चों, आप मेरे चैनल पर आकर के बहुत से वीडियोस देख सकते हैं, आपकी पढ़ाई से संबंधित, स्पीच से संबंधित या अन्य एक्टिविटी से संबंधित वीडियो भी इस चैनल पर हैं। तो बच्चों, आप उस वीडियोस को देखें, उनका सदुपयोग करें और मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपने उस वीडियोस का कितना उपयोग किया। तो आज मैं आप लोगों को हर क्लास का अलग-अलग सिलेबस अपलोड कर दूंगी, जिससे आपको समझने में परेशानी ना हो कि किस क्लास का कौन सा है। आप अपने क्लास का वीडियो खोलिए, क्लास 9 वाले क्लास 9 का खोलेंगे, क्लास 10 वाले 10 का खोलेंगे, 8 वाले 8 का खोलेंगे, अपना सिलेबस वो देख लेंगे। और तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये आपके लिए सुविधाजनक होगा। तो आइए शुरू करते हैं अब हम आपका रिवाइज सिलेबस, जिसमें कि 25% की कटौती की गई है, जो आपका संक्षिप्त सिलेबस है। आज हम लोग उसके बारे में बातें करते हैं कि आपको कौन सा पाठ पढ़ना है, कौन सा पाठ नहीं पढ़ना है।
तो आइए अब हम देखते हैं कक्षा 10 का जो संक्षिप्त पाठ्यक्रम है अकादमिक वर्ष 2020-21 के लिए। लेकिन बच्चों ध्यान रहे कि ये जो सिलेबस है आपका रिवाइज सिलेबस, ये केवल इस सेशन के लिए है जिसमें अभी आप 20-21 में आप अध्ययनरत हैं। आइए अब हम इसका सब्जेक्ट वाइज देखते हैं कि हमें किस सब्जेक्ट में किन चैप्टर्स को पढ़ना है और किन चैप्टर्स को छोड़ना है।
तो सबसे पहले हम आते हैं आपके विषय हिंदी ए की ओर। इसमें देखिए पाठ का नाम लिखा हुआ है, सीमित पाठ्यक्रम हेतु चयनित पाठ का नाम हाँ या ना। जो हाँ है वो आपको पढ़ना है, जो नहीं है वो आपको नहीं पढ़ना है। और एक और इसमें कॉलम है, यदि किसी चयनित पाठ के किसी उपखंड को चयनित नहीं किया गया तो उस उपखंड का नाम, यानी वो चैप्टर पढ़ना है आपको लेकिन उसमें से कोई खास पार्ट है जो कि नहीं पढ़ना है, तो वो इस कॉलम में आपको दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्षितिज जो दो है उससे हमें क्या पढ़ना है। सूरदास पद, हाँ यानी पढ़ना है। तुलसीदास राम लक्ष्मण परशुराम संवाद नहीं, यानी इसे नहीं पढ़ना है। जो पाठ तीन है आपका देव सवैया कवित, ये भी नहीं पढ़ना है। जो चार है जयशंकर प्रसाद आत्मकथ, ये भी नहीं पढ़ना है। जो आपकी पाठ संख्या पाँच है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला उत्साह अट नहीं रही है, ये आपको पढ़ना है। जो छः है नागार्जुन यह दंतुरित मुस्कान फसल, ये भी पढ़ना है। जो सात है गिरजा कुमार माथुर छाया मत छूना, ये भी पढ़ना है। जो आठ है ऋतुराज कन्यादान, वो भी आपको पढ़ना है। अब हम आते हैं पाठ नौ मंगेश डबराल संगतकार, ये आपको नहीं पढ़ना है। जो दस है गद्यखंड स्वयं प्रकाश नेताजी का चश्मा, ये आपको पढ़ना है। जो ग्यारह है रामवृक्ष वेनीपुरी बाल गोविंद भगत, <coughs> ये आपको पढ़ना है। जो पाठ बारह है यशपाल का लखनवी अंदाज, वो आपको नहीं पढ़ना है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की जो है मानवीय करुणा की दिव्य चमक, ये भी आपको पढ़ना है। जो चौदह है मन्नू भंडारी एक कहानी यह भी, ये भी आपको पढ़ना है, ये हाँ लिखा हुआ है। पंद्रह महावीर प्रसाद द्विवेदी स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, ये आपको नहीं पढ़ना है। जो पाठ सोलह है यतीन्द्र मिश्र नौबत खाने में इबादत, ये आपको पढ़ना है। पाठ सत्रह भरत आनंद कौशल्यायन संस्कृति, ये आपको नहीं पढ़ना है। अब हम आते हैं पाठ्य पुस्तक जो आपकी है कृतिका दो, उसकी ओर हम आते हैं। देखते हैं कृतिका दो में हमें क्या पढ़ना है। जो पहला पाठ है श्री पूजन सहाय माता का आंचल आपको पढ़ना है। जो पाठ दो है कमलेश्वर जॉर्ज पंचम की नाक, ये भी आपको पढ़ना है। जो तीन है मधु कांकरिया साना साना हाथ जोड़ी, ये आपको नहीं पढ़ना है। जो पाठ चार है शिव प्रसाद मिश्र उग्र यही ठैया झुलनी, हेरानी होरामा, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। जो पाठ पाँच है, अज्ञेय की मैं क्यों लिखता हूँ, ये भी नहीं पढ़ना है। अब हम आते हैं आपके व्याकरण भाग की ओर। तो व्याकरण में जो क्रिया भेद है, सकर्मक, अकर्मक आपको पढ़ना है, अनेकार्थी शब्द भी आपको पढ़ना है। समास में जो अव्ययी भाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विग, द्वंद्व, बहुव्रीहि, ये सब आपको समास का भाग पढ़ना है। अब हम आते हैं वाक्य भेद, मिश्र वाक्य, अव्यय समुच्चय, अन्य अविकारी शब्द, वाच, कर्तृवाच, अकर्तृवाच। हाँ, यानी आपको सब व्याकरण में ये सारे भाग आपको पढ़ने हैं। अब हम निबंध रचना की ओर आते हैं। उसमें आपको निबंध लेखन, पत्र लेखन, विज्ञापन लेखन, अपठित गद्यांश, अपठित गद्यांश, ये भी आपको पढ़ना है। अब ये तो था आपका हिंदी ए। हम देखते हैं कि हिंदी बी के जो विद्यार्थी हैं उन्हें क्या-क्या पढ़ना है। तो इनकी पाठ्य पुस्तक का नाम है स्पर्श दो। तो इससे नहीं पढ़ना है पद्य, कबीर की साखी पढ़ना है, हाँ है। मीरा का पद नहीं पढ़ना है, बिहारी के दोहे भी नहीं पढ़ना है। जो पाठ चार है मैथिली शरण गुप्त मनुष्यता, ये पढ़ना है। सुमित्रा नंदन पंत के जो है पर्वत प्रदेश में पावस, ये भी आपको पढ़ना है। फिर महादेवी वर्मा मधुर मधुर मेरे दीपक जल, ये आपको नहीं पढ़ना है। वीरेन डंगवाल की जो तोप है ये भी नहीं पढ़ना है। जो पाठ आठ है कैफी आजमी कर चले हम फिदा, ये आपको पढ़ना है। रविन्द्रनाथ ठाकुर आत्मत्राण, ये भी आपको पढ़ना है। अब आइए हम देखते हैं गद्य भाग में आपको क्या पढ़ना है। प्रेमचंद बड़े भाई साहब, हाँ यानी पढ़ना है। सी ग्राम संस्करिया डायरी का एक पन्ना, हाँ यानी ये भी आपको पढ़ना है। पाठ बारह लीलाधर मंडलोई ततारा हुआ मेरी कथा, ये आपको नहीं पढ़ना है। जो पाठ तेरह है प्रहलाद अग्रवाल तीसरी कसम के शिल्प के शिल्पकार शैलेंद्र, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। जो पाठ चौदह है आंतोन चेखव गिरगिट, हाँ यानी ये पाठ आपको पढ़ना है। अब आगे हम बढ़ते हैं। निदा फाजली अब कहाँ दूसरे के दुख से दुखी होने वाले, ये पाठ आपको पढ़ना है। जो पंद्रह है पाठ संख्या रविंद्र केलेकर पतझड़ में टूटी पत्तियां, गिन्नी का सोना झीन की देन, ये आपको पढ़ना है। जो पाठ सत्रह है हबीब तनवीर कारतूस, ये आपको नहीं पढ़ना है। अब हम आते हैं संचयन दो की ओर। अब देखते हैं संचयन दो में आपको क्या पढ़ना है। <coughs> मिथिलेश्वर हरिहर काका, हाँ यानी पढ़ना है। जो दो है गुरदयाल सिंह सपनों के सौ दिन, ये आपको नहीं पढ़ना है। जो तीन है राही मासूम रजा टोपी शुक्ला, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। अब आते हैं व्याकरण भाग की ओर।
तो व्याकरण भाग में तो आपको सारे भाग पढ़ने हैं, संधि, शब्द, पद और पदबंध में अंतर, संयुक्त वाक्य, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द और पठित गद्यांश और पद्यांश एवं रचना, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। अब हमारा हिंदी समाप्त, तो हम दूसरे विषय अंग्रेजी की ओर बढ़ते हैं। देखते हैं कि हमें अंग्रेजी में क्या पढ़ना है। अब देखिए, जो यस है वो पढ़ना है, जो नो है वो नहीं पढ़ना है। तो अब हमारा यस कौन कौन सा चैप्टर है? A letter to God, dust of snow, fire and ice, Nelson Mandela, long walk to freedom, a tiger in the zoo, two stories about flying, how to tell wild animals, the ball poem, from the diary of Anne Frank. ये चैप्टर्स आपको यानी नाइन तक जो आपको दिया हुआ है वो आपको पढ़ना है। अब हम टेंस देखते हैं। Amanda, the hundred dresses part one, the hundred dresses part two, ये आपको नहीं पढ़ना है। उसके बाद फिर आपको पढ़ना है एनिमल्स, आपको पढ़ना है ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया आपको पढ़ना है, द ट्रीज आपको पढ़ना है, मिजबिल द ऑटर नहीं पढ़ना है, फॉग नहीं पढ़ना है, मैडम राइड्स द बस आपको पढ़ना है, the tale of custard the dragon ये आपको नहीं पढ़ना है, द सेरमन एट बनारस ये भी नहीं पढ़ना है, फॉर एनी जॉर्ज ये भी नहीं पढ़ना है, द प्रपोजल ये भी नहीं पढ़ना है। अब आपकी जो सप्लीमेंट्री बुक है मोमेंट्स, हम देखते हैं उससे आपको क्या पढ़ना है मोमेंट्स से। अ ट्रिम्प ऑफ सर्जरी पढ़ना है, the thief's story, the midnight visitor, a question of trust, footprints without feet, the making of a scientist, यहाँ तक आपको लगातार जो चैप्टर है सिक्स तक वो आपको पढ़ना है। द नेकलेस नहीं पढ़ना है, द हैक ड्राइवर नहीं पढ़ना है, भोली यस यानी पढ़ना है, the book that saved the earth no ये आपको नहीं पढ़ना है। अब आता है हमारा unseen passage, factual passage, discursive passage, ये दोनों ही चीजें आपको पढ़नी है। राइटिंग सेक्शन में हम देखते हैं informal letter, formal letter, paragraph writing, ये तीनों ही चीजें आपको पढ़नी है। ग्रामर में हम देखते हैं tense, sequence of tense, modals, non finite, clause, direct indirect speech, serve, subject verb concord, transformation, active passive, degree और चेंज द सेंटेंस। ये सारी चीज़ें आपको इंग्लिश में ग्रामर पोर्शन में पढ़नी है। अब आइए हम चलते हैं अगले विषय संस्कृत की ओर और, देखते हैं हमें संस्कृत में क्या-क्या पढ़ना है।
तो जो आपका पाठ्य पुस्तक है द्वितीय भाग शेमुसी, अब इसमें से हम देखते हैं कि हमें क्या-क्या पढ़ना है। जो पाठ एक है आपका सूची पर्यावरणम पढ़ना है, बुद्धतिर बलवती सदा ये भी पढ़ना है, व्यायाम सर्वदा पथ्य ये भी पढ़ना है। लेकिन जो पाठ चार है शिशु लालनम ये आपको नहीं पढ़ना है। पाठ पांच जननी तुल्य वत्सला ये आपको पढ़ना है। पाठ छह सुभाषितानि भी आपको पढ़ना है। पाठ सात सौहार्दे प्रकृति शोभा ये भी आपको पढ़ना है। यानी जो हाँ है आपको पढ़ना है, जो नहीं है आपको नहीं पढ़ना है। अब हम देखते हैं उसके बाद है विचित्र साक्षी नहीं पढ़ना है, सूक्त्या हाँ यानी पढ़ना है। जो पाठ दस है भूकंप विभीषिका केवलम पाठनार्थम ये भी आपको नहीं पढ़ना है इस बार। प्राण्यभ्योपि प्रिय सुहृद ये आपको पढ़ना है। अंत्योक्तय ये भी केवल पाठार्थनम था, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। अब जो है अपठित अवबोधनम गद्यांशाधारित प्रश्न ये हैं, ये आपको पढ़ना है। रचनात्मक कार्य में आपको है पत्र लेखनम, चित्र वर्णनम, अनुच्छेद लेखनम, ये भी आपको हाँ है, यानी आपको पत्र लेखन भी करना है, चित्र वर्णन भी है, अनुच्छेद लेखन भी, ये सारी चीजें आपको है। अब हम आते हैं अनुप्रयुक्त व्याकरणम, संधि प्रकरणम आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको विसर्ग संधि जो है सो नहीं पढ़ना है। समास प्रकरणम, अव्ययीभाव तत्पुरुष द्वंद्व पढ़ना है, लेकिन इसी में आपको कर्मधारय और द्विगु समास जो है सो नहीं पढ़ना है। प्रत्ययाः केवलम कृदंत प्रत्यय, केवल आपको कृदंत प्रत्यय ही पढ़ना है, तद्धित और स्त्री प्रत्यय आपको नहीं पढ़ना है। वाच्य परिवर्तनम आपको पढ़ना है। समय लेखनम सामान्य सपाद सार्थ पाधोनम आपको पढ़ना है। अव्यय पदानि पाठ्यक्रमानुसारेण ये भी आपको पढ़ना है। संशोधन कार्यन संशोधनम कार्यम ये आपको नहीं पढ़ना है। अब बच्चों उर्दू का है तो जो उर्दू वाले बच्चे हैं वो देख सकते हैं कि कौन सा सेलेक्टेड लेसन्स है, क्योंकि उर्दू पढ़ने में मैं असमर्थ हूँ इसलिए मैं आपको इसके बारे में नहीं समझा सकती, ये आपको खुद पढ़ के समझना होगा जो उर्दू के बच्चे हैं। आइए हम देखते हैं आपके गणित की ओर चलते हैं कि गणित में आपको कौन-कौन सा चैप्टर्स पढ़ना है। रियल नंबर्स आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको रिविजिटिंग इरेशनल नंबर आपको छोड़ देना है। Revisiting rational numbers and their decimal expansion ये भी आपको छोड़ देना है। चैप्टर टू पॉलिनोमियल्स आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको डिवीजन, एलॉगरिथम फॉर पॉलिनोमियल्स आपको छोड़ देना है। जो थ्री है pair of linear equations in two variable, ये यस है, ये आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको क्या नहीं पढ़ना है, equation reducible to a pair of linear equations in two variable. जो आपका चैप्टर फोर है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस ये भी पढ़ना है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशंस भी पढ़ना है, ट्रायंगल्स भी पढ़ना है और कोऑर्डिनेट भी पढ़ना है। अब जो हमारा एट है इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, ये आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज नहीं पढ़ना है। जो नाइन है some applications of trigonometry, yes ये आपको कंप्लीट चैप्टर पढ़ना है। सर्कल्स, अब सर्कल्स में आप सर्कल्स आपको चैप्टर तो पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको number of tangents from a point on a circle आपको नहीं पढ़ना है। जो इलेवन है कंस्ट्रक्शन, ये आपको करना है। जो आपका चैप्टर ट्वेल्व है एरियाज रिलेटेड टू सर्कल्स, ये आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको क्या नहीं पढ़ना है, perimeter and areas of a circle, a review, areas of combination of plane figures, ये आपको छोड़ देना है इसमें से। सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स, ये चैप्टर आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें से आपको conversion of solid from one shape to another आपको नहीं पढ़ना है। फ्रस्टस ऑफ ए कोन भी नहीं पढ़ना है। स्टैटिस्टिक्स आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको graphical representation of cumulative frequency distribution नहीं पढ़ना है। प्रोबेबिलिटी आपको कंप्लीट पढ़ना है। आइए अब हम चलते हैं आपके फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान की ओर, कि आपके भौतिक विज्ञान में आपको क्या पढ़ना है। इसमें जो पाठ संख्या दस है, प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन, ये आपको पढ़ना है। जो ग्यारह है मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, ये भी आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको कुछ टॉपिक्स ऐसे छोड़ देने हैं, जैसे प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन, कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश का विक्षेपण, प्रकाश का प्रकीर्णन आपको छोड़ देना है। जो आपको है पाठ बारह विद्युत, ये आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको विद्युतीय धारा का तापीय प्रभाव, विद्युत शक्ति आपको छोड़ देना है। जो पाठ तेरह है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, ये हाँ है, यानी ये आपको कंप्लीट चैप्टर फिजिक्स में पढ़ना है। अब आइए हम चलते हैं रासायनिक विज्ञान यानी आपके केमिस्ट्री की ओर। केमिस्ट्री में आपको क्या पढ़ना है देखते हैं। इसमें जो पाठ संख्या एक है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण आपको पढ़ना है। अम्ल क्षारक एवं लवण ये भी पढ़ना है, धातु एवं अधातु ये भी पढ़ना है, कार्बन एवं उसके यौगिक भी पढ़ना है। जो पार्ट पांच है आपका तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ये आपको डिलीटेड है, यानी ये चैप्टर आपको नहीं पढ़ना, ये आपका सिलेबस से इस साल के लिए हटा दिया गया है।
हम आते हैं आपके जीव विज्ञान यानी आपके बायो की ओर कि बायो में आपको क्या पढ़ना है। जो पार्ट संख्या छः है जैव प्रक्रम आपको पढ़ना है। जो पार्ट सेवन है आपका नियंत्रण एवं समन्वय, उसको डिलीट कर दिया गया, यानी आपको नियंत्रण एवं समन्वय आपको नहीं पढ़ना है। जो पाठ आठ है जीव जनन कैसे करते हैं आपको पढ़ना है। अनुवांशिकता एवं जैव विकास ये भी आपको पढ़ना है। ऊर्जा के स्रोत भी आपको पढ़ना है। हमारा पर्यावरण भी पढ़ना है। लेकिन जो पार्ट सोलह है प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, ये आपको नहीं पढ़ना है, ये आपके सिलेबस से इस साल के लिए हटा दिया गया है। तो ये तो था बच्चों हमारा साइंस पोर्शन। तो आइए अब हम देखते हैं कि आपका एसएसटी पोर्शन क्या है। एसएसटी में आपको कौन-कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं। जो आपका इतिहास है उसमें आपको पाठ संख्या एक यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय आपको पढ़ना है। फिर पाठ दो भारत में राष्ट्रवाद का उदय भी आपको पढ़ना है। पाठ तीन भूमंडलीकृत विश्व का बनना, ये भी आपको पढ़ना है। जो पाठ चार है औद्योगिकरण का युग, ये भी आपको पढ़ना है। लेकिन इसमें जो है फैक्ट्रियों का आना और वस्तुओं के लिए बाजार टॉपिक आपको छोड़ देना है। अब जो पाठ पाँच है मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया, ये आपको नहीं पढ़ना है। अब आइए हम देखते हैं आपको ज्योग्राफी में क्या पढ़ना है। भूगोल में, तो भूगोल में जो पाठ एक है आपका संसाधन एवं विकास आपको पढ़ना है। वन एवं जीव संसाधन भी आपको पढ़ना है, जल संसाधन भी पढ़ना है, कृषि भी पढ़ना है, खनिज तथा ऊर्जा संसाधन भी पढ़ना है। जो लास्ट के दो चैप्टर्स हैं आपको विनिर्माण उद्योग और राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा, ये दो चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है। आइए हम चलते हैं अपने विषय अर्थशास्त्र की ओर कि आपको अर्थशास्त्र में क्या पढ़ना है। जो पाठ एक विकास है पढ़ना है भारत, लेकिन इसमें आपको आय एवं अन्य लक्ष्य और सार्वजनिक सुविधाएं आपको इस टॉपिक को छोड़ देना है। भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको स्वामित्व आधारित क्षेत्रक और सर्वजान सार्वजनिक और निजी क्षेत्र का आपको छोड़ देना है। जो पाठ तीन है मुद्रा और साख, ये आपको पढ़ना है, लेकिन इसकी जो टॉपिक्स हैं साख की दो विभिन्न स्थितियां, निर्धनों के स्वयं सहायता समूह, ये आपको नहीं पढ़ना है। जो पाठ चार है वैश्वीकरण भारतीय अर्थव्यवस्था, ये आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें आपको न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष आपको छोड़ देना है। जो पाठ पाँच है उपभोक्ता अधिकार, ये आपको नहीं पढ़ना है। आइए हम देखते हैं आपका जो है नागरिक शास्त्र, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है आपके सिविक्स पोर्शन में। सत्ता की साझेदारी पढ़ना है, संघवाद पढ़ना है, लोकतंत्र विविधता आपको नहीं पढ़ना है, जाति धर्म और लैंगिक मसले भी आपको नहीं पढ़ना है, जन संघर्ष और आंदोलन आपको पढ़ना है, राजनीतिक दल आपको पढ़ना है, लोकतंत्र के परिणाम आपको पढ़ना है, लोकतंत्र की चुनौतियां भी आपको पढ़नी है, लेकिन इसमें आपको अलग अलग संदर्भ, अलग अलग चुनौतियों को नहीं पढ़ना है और अलग अलग तरह की चुनौतियां इस टॉपिक को भी छोड़ देना है। आइए हम बढ़ते हैं आपके वाणिज्य की ओर कि वाणिज्य में आपको क्या पढ़ना है।
तो वाणिज्य में आपको कार्यालय दिनचर्या पढ़ना है, व्यापारिक पत्र व्यवहार आपको नहीं पढ़ना है, बैंक पढ़ना है, विनिमय साध्य साख पत्र ये भी आपको पढ़ना है, विनिमय विपत्र भी पढ़ना है। अब आइए देखते हैं बही खाता तथा लेखा शास्त्र के तत्व में आपको क्या पढ़ना है। अंतिम खाता पढ़ना है, लेकिन इसमें अंतिम खाते समायोजन सहित को आपको छोड़ देना है। बैंक समाधान विवरण आपको पढ़ना है, विनिमय बिल आपको पढ़ना है, अशुद्धियाँ एवं उनका सुधार भी आपको पढ़ना है, मूल्य ह्रास आपको नहीं पढ़ना है। तो बच्चों ये था आपका क्लास टेन का सिलेबस। चूँकि टेन आपका बोर्ड क्लास है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप ध्यान से पढ़ें। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें बच्चों, और इसमें आपको आपके इंग्लिश की बहुत सारी पढ़ाई मिलेगी। तो आप उन वीडियो का उपयोग करें अपनी पढ़ाई करने के लिए। तो मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।